नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Dr. Neelam Sharma. इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि canazole powder का उपयोग किन कंडीशंस में किया जाता है, canazole powder को कैसे लगाना चाहिए और canazole powder की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। और यह भी डिस्कस करेंगे कि canazole powder को लगाते समय क्या-क्या सावधानियाँ रखनी चाहिए। canazole powder एक एंटीफंगल दवा है। canazole powder का उपयोग फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए और फंगल इन्फेक्शन को होने से रोकने के लिए canazole powder का उपयोग किया जाता है। इसके अलावा गर्मियों के मौसम में प्रिकली हीट होने पर भी canazole powder का उपयोग किया जाता है। प्रिकली हीट गर्मियों के मौसम में होने वाली एक समस्या है। प्रिकली हीट होने पर कमर और गर्दन की त्वचा पर छोटे-छोटे दाने हो जाते हैं, जिनमें बहुत तेज जलन व खुजली होती है। इसके अलावा त्वचा पर फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा में लाल धब्बे, दाद, खाज, खुजली और त्वचा में जख्म आदि लक्षण दिखाई देने लगते हैं। और फंगल इन्फेक्शन होने पर त्वचा पर पपड़ी जमना, त्वचा का पपड़ी बनकर उतरना, त्वचा में दरारें होना, त्वचा का कुछ हिस्सा सफेद व नरम होना आदि लक्षण भी फंगल इन्फेक्शन होने पर हो सकते हैं। फंगल इन्फेक्शन शरीर के किसी भी हिस्से में हो सकता है। फंगल इन्फेक्शन जांघों में भी हो सकता है, इसलिए जांघों के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करने के लिए भी डॉक्टर canazole powder को लगाने की सलाह दे सकते हैं। canazole powder त्वचा के फंगल इन्फेक्शन को ठीक करके त्वचा में जलन, खुजली और त्वचा के रैशेस को ठीक करने में मदद करता है। अब हम डिस्कस करेंगे कि canazole powder को कैसे लगाना रिकमेंडेड होता है। ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्टर canazole powder को प्रभावित एरिया पर दिन में दो से लेकर तीन बार लगाने की सलाह देते हैं। डॉक्टर canazole powder को दो सप्ताह से लेकर चार सप्ताह तक लगातार लगाने की सलाह दे सकते हैं। canazole powder को लगाने के बाद आपको अपने हाथों को साबुन की मदद से अच्छी तरह से धो लेना चाहिए ताकि इन्फेक्शन दूसरी जगह पर ना फैले। दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृपया वीडियो को लाइक करना न भूलें। अब हम डिस्कस करेंगे कि canazole powder की वजह से क्या Side Effects हो सकते हैं। वैसे तो ज्यादातर व्यक्तियों में canazole powder की वजह से कोई Side Effects नहीं होते हैं, लेकिन यदि किसी व्यक्ति को canazole powder को लगाने के बाद त्वचा में बहुत तेज खुजली, जलन, त्वचा पर सूजन, त्वचा पर रेडनेस, त्वचा पर रैशेस या त्वचा पर छाले होना और त्वचा पर सुई चुभने जैसी संवेदना ज्यादा होती है या ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो ये लक्षण canazole powder की वजह से एलर्जी होने पर भी हो सकते हैं। यदि आपको canazole powder को लगाने के बाद ऐसा कोई लक्षण लगातार बना रहता है तो आपको तुरंत ही डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए। अब हम डिस्कस करेंगे कि canazole powder को लगाते समय क्या-क्या सावधानियां रखनी चाहिए। फंगल इन्फेक्शन एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को फैल सकता है, इसलिए जब तक फंगल इन्फेक्शन अच्छी तरह से ठीक न हो जाए तब तक संक्रमित व्यक्ति के कपड़ों और शारीरिक संपर्क में आने से बचना चाहिए। canazole powder को आँख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर लगाना रिकमेंडेड नहीं है, इसलिए canazole powder को आँख, नाक, मुंह और वजाइना के अंदर नहीं लगाना चाहिए। अगर आपको canazole powder को पैरों में लगाना है तो canazole powder को पैरों में लगाने से पहले आपको अपने पैरों व हाथों को अच्छी तरह से धो लेना चाहिए और उसके बाद पैरों व हाथों को अच्छी तरह सुखाने के बाद ही canazole powder को लगाना चाहिए। प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए canazole powder का उपयोग करना सुरक्षित है, इसलिए डॉक्टर जरूरत पड़ने पर प्रेग्नेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को canazole powder को लगाने की सलाह दे सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद। अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका canazole powder से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप comment करके पूछ सकते हैं।